नमस्कार दोस्तों, RAJESH AYURVEDIC TIPS चैनल पर आपका स्वागत है। हम सब अपने आसपास अलग-अलग बहुत से छोटे बड़े पेड़ पौधों को देखते हैं और साथ में तमाम तरह की घास। लेकिन क्या कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिला है जो ये बता सके कि ये पौधे या ये छोटे-छोटे जो पेड़ हैं ये किस काम में आते हैं और इनके कौन-कौन से आयुर्वेदिक फ़ायदे हैं और इनसे कौन-कौन से रोग ठीक होते हैं? नहीं बता सकता है। यदि आप हमारे इस चैनल पर मेरे वीडियो इनको देखेंगे तो आपको ये सभी प्रकार की जानकारी आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको प्रमाणित आयुर्वेदिक औषधियों की जानकारी इस चैनल से लगातार मिलती रहे। आज का औषधि पौधा ये चक्रमर्द का है। यह वर्षा काल में जंगलों में, खेतों में, खाली पड़ी ज़मीन, मकानों, खंडरों के आसपास अपने आप उगाता है। यह पौधा एक फीट से लेकर पाँच फीट तक ऊंचा होता है। इसके पत्ते मेथी के पत्तों के समान होते हैं और पत्तों की लंबाई एक इंच से लेकर डेढ़ इंच तक गोलाकार होते हैं। इनके फूलों का रंग पीला होता है, ये देखिए। और इनके फलियां जो होती हैं वो छः इंच से लेकर बारह इंच तक की लंबी होती हैं और इन फलियों में पच्चीस से तीस, तीस तक बीज होते हैं और इन बी, ये बीज जो है ना मेथी के दानों के समान होते हैं। और ये इस प्रकार से इसकी ये फलियां होती हैं, ये देखिए। ये जब सूख जाती हैं तब इनमें से बीज निकलते हैं। चक्रमर्द का, का ये जो पौधा होता है ये चर्म रोग ठीक करने के लिए बहुत ही लाभकारी होता है, अति लाभकारी। यह विषनाशक, कृमिनाशक और कुष्ठ रोगनाशक होता है। त्वचा पर दाद जो गोलाकार में होती है, अतः दाद को अंग्रेजी में रिंग वार्म कहते हैं। और चक्रमर्द का पौधा दाद के जो गोलाकार जो गोल गोल चक्र होते हैं उनको नष्ट करता है। इसलिए चक्रमर्द को संस्कृत में चक्रमर्द कहा जाता है और यानी कि ये चक्र को नष्ट करने वाला कहा गया है। ये सब प्रकार के चर्म रोगों को ठीक करता है। कभी कभी चर्म रोग इतने जिद्दी हो जाते हैं कि ठीक होने का नाम नहीं लेते हैं। अगर आप ये चर्म रोगों का इलाज करा रहे हो तो ये पौधा आप पहचान लें जो आप इसमें स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये चर्म रोगों की अचूक औषधि है। अगर किसी भाई को कोई चर्म रोग है, फुंसी है, कोई एक्जिमा है, दाद है, खुजली है, तो आप इस बार एक बार इस पौधे का ज़रूर इस्तेमाल करें और देखें और ध्यान दें कि एक दो बार प्रयोग करने से फ़ायदा नहीं मिलता है। दाद को ठीक करने के लिए चकवड़ या चक्रमर्द का प्रयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। दाद के लिए छुटकारा पाने के लिए चक्रमर्द की 200 ग्राम पंचांग को पीस लें और उसे मक्खन वाली दही में मिलाकर पीस कर एक उसको तीन चार दिनों के लिए मिट्टी की जो गागर होती है उसमें रख दें और इसके पश्चात चार से छः दिनों के लिए आप लगातार इसको उबटन की तरह लेप करें उस दाद में, तो चार ही पाँच पाँच छः दिन में वो दाद पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। चर्म रोग में चर चक्रमर्द के पत्तों का साग बनाकर खाने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। और इस प्रकार से इस चर्म चक्रमर्द के अन्य भाषाओं में नाम भी होते हैं, नाम है, जिन्हें अलग अलग देश के राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। ये चाहे जिस प्रकार के चर्म रोग हो, दाद हो, खाज हो, खुजली हो, एक्जिमा हो, कुष्ठ रोग हो, सब इसके से, इसके प्रयोग से ठीक होते हैं। इस प्रकार से आपने देखा कि ये ये जो पौधा है कितना औषधि गुणों से संपन्न है और ये आयुर्वेदिक औषधि पौधा है। इसको पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से खून तेज़ी से साफ होता है और तमाम तरह के चर्म रोग दूर होते हैं। इस प्रकार से ये वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट करें और बताएं, और इस पौधे के संदर्भ में ये जानकारी आपको कैसी लगी ये भी कमेंट करें। और मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ और किसी नए औषधि पौधे की जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। और इसी जानकारी के साथ आप इसका, इस पौधे का प्रयोग करके देखें और निश्चित रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा। Thank you. जय हिंद।